नमस्कार दोस्तों, लल्लू जी की रसोई में आपका स्वागत करता हूँ। आज की recipe है kundru ki masaledar sabji. तो मैं बहुत ही स्पाइसी बनाने वाला हूँ ये kundru ki sabzi. तो मैं किन किन मसालों का यूज़ करने वाला हूँ इस सब्जी में, आप इस video में देखने वाले हैं। तो चलते हैं हम सब्जी बनाने की तरफ। कुंदरू की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुंदरू आधा किलो लिया है। तो देखिए ये कुंदरू एकदम मुलायम है, जो मुलायम नहीं रहेगा हम उसको बाहर कर लेंगे। तो मैंने लिया है यहाँ पर एक नाइफ़ और इसे बॉटम और टॉप कट कर लेंगे। तो देखिए ये मैंने यहाँ पर कट कर दिया है। तो देखिए मैंने ये कुंदरू को कट किया पर ये तो पक गया है। तो पके हुए हम कुंदरू को नहीं यूज़ करेंगे, इसको हम बाहर कर देंगे। देखिए ये लाल है इसलिए इसको हम बाहर कर देंगे। अब हम क्या करें, दूसरा यहाँ पर मैं कुंदरू लूँगा, इसके टॉप और बॉटम मैं कट कर दूंगा। तो देखिए टॉप और बॉटम में एकदम वाइटपन है, मतलब एकदम मुलायम है ये कुंदरू। तो इसे हमें यूज़ करना है सब्जी बनाने में। जो आपके कुंदरू पके होंगे उसे हम साइड कर देंगे और जो मुलायम होंगे बॉटम और सफ़ेद रहेंगे तो उसे हमें सब्जी में यूज़ करेंगे। तो देखिए इस तरह एकदम मुलायम कुंदरू हैं, तो इसी प्रकार हम काट लेंगे। तो अब हम कढ़ाई तरफ आ गए हैं। तो कढ़ाई में अब हम यहाँ पर डालेंगे मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, या आप किसी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं इस सब्ज़ी में। तो दो चम्मच मैंने लिया है यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, पहले मैं कुंदरू को फ्राई करूँगा। तो कुंदरू फ्राई करने से क्या है, उसका कच्चापन निकल जाता है, तो सब्ज़ी का टेस्ट और अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ दो आलू ऐड करूँगा। तो जिसको आलू पसंद है वो आलू यहाँ पर डाल सकता है, जिसको नहीं पसंद है वो अवॉइड कीजिए। तो अब हमें थोड़ा सा यहाँ चला देना है। तो देखिए यहाँ मैंने यहाँ पर चला दिया है। अब मैं क्या करूँगा, इसे अच्छी तरह से ढक लूँगा और ढक के हमें इसे सॉफ्ट करना है। तो इसका टाइमिंग है पंद्रह से बीस मिनट तक ढके रहिए, आप बीच में से चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं। तो देखिए हमारे यहाँ पर कुंदरू और आलू एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं, जूस निकल चुका है इन सभी का। तो अब हम क्या करेंगे, इनको बाहर कर लेंगे। तो बाहर कर लेंगे। बाहर करने के बाद हम इसी कढ़ाई को लेंगे। अब हम कढ़ाई में हम ऐड करने वाले हैं, यहाँ पर एक चम्मच ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। जब आपका ऑयल गर्म हो जाए तब आपको यहाँ पर डालना है, एक चम्मच डालना है जीरा डालना है। तो जीरा क्रैश होने का हम वेट करेंगे। तो जीरा हमारा यहाँ पर क्रैश हो चुका है। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक प्याज को चॉप करके लिया है। इसके बाद हम ऐड करने वाले हैं लहसुन अदरक का पेस्ट, ये एक चम्मच है। अब हमें चला चला के प्याज को सॉफ्ट करना है।
तो सॉफ्ट होने में लगभग आपको तीन मिनट लग जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी प्याज सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ हम डाल देते हैं तीन प्याज की प्यूरी डाल देते हैं। तो मैंने इसको ग्राइंड किया है, प्यूरी बनाया है। तो तीन प्याज की, इसको भी हमें क्या करना है, पकाना है अच्छी तरह से। तो यहाँ भी प्यूरी को भी पकने में लगभग लग जाएंगे, तीन मिनट लग जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी प्याज मतलब प्यूरी सॉफ्ट हो रही है अच्छे से। तो तीन मिनट बाद आपकी प्यूरी कुछ इस टाइप दिख जाएगी, मतलब फिफ्टी परसेंट पक जाएगी। इसके बाद मैंने तीन टमाटर लिया है, उसको ग्राइंड कर लिया है, इसका भी पेस्ट बना लिया है। अब हमें टमाटर का पेस्ट को अच्छी तरह से पकाना है। तो यहाँ पर हमारी प्यूरी और टमाटर इनको हम अच्छे से पका लेंगे। लगभग हमें तीन मिनट तक इसे अच्छे पकाना है, जब तक आपकी कढ़ाई में ऑयल ना आ जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारा ऑयल कढ़ाई में दिखने लगा है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे मसाले, जैसे कि मैंने लिया है हल्दी और गरम मसाला एक एक चम्मच लिया है। इसके बाद हम मैंने लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक पिंच यहाँ डालूँगा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर एक चम्मच डालूँगा हल्दी पाउडर और इन सभी को मैं अच्छी तरह से पका लूँगा। तो चम्मच की सहायता से हमें मसालों को अच्छी तरह से पका लेना है। तो मसाले जब पक जाएंगे ना तो खुशबू अच्छी आने लगेगी इन सभी में। तो देखिए यहाँ पर हमारे मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐड कर देंगे कुंदरू और आलू जो हमने यहाँ पर सॉफ्ट किए हैं। तो इनको मैं अच्छी तरह से डाल दूंगा और चम्मच की सहायता से इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगा। तो इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स करें ताकि कुंदरू में मसाले सभी लग जाएं। तो देखिए यहाँ पर कुंदरू और आलू में मसाले अच्छी तरह से लग गए हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं ढक दूँगा लगभग दो मिनट के लिए, ताकि कुंदरू में अच्छी तरह से स्वाद आ जाए मसालों मसालों का। तो यहाँ दो मिनट के बाद मैं कैप हटा दिया है, इसे मैं एक बार और चला दूँगा। चम्मच की सहायता से जो कढ़ाई में लगा है मसाले उसे हमें अच्छी तरह से सब्जियों में मिक्स कर लेना है, मतलब कुंदरू के साथ। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ग्रेवी के लिए मैं यहाँ पर एक गिलास डालूँगा पानी। अब मैं चम्मच से मिक्स कर दूंगा ताकि मुझे पता चले कि ग्रेवी कितनी है। तो यहाँ पर हमारी ग्रेवी इतनी है, तो हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें और फिर उसके बाद हमें यहाँ पर ऐड करना है नमक ऐड करना है। तो आप यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक लीजिएगा, मैं यहाँ पर एक चम्मच ऐड कर रहा हूँ।
चम्मच की सहायता से हम क्या करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कुंदरू और मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम लेंगे कैफ। तो कैफ को हम यहाँ पर ढक देंगे और फिर उसके बाद हमें 10 मिनट तक अच्छे से पका लेना है। ग्रेवी थोड़ा सा कम होना चाहिए, मतलब पानी, बाकी सब चीज़ पका हुआ है, आपको सिर्फ ग्रेवी थोड़ा सा पकाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर कैप उठा दिया है, तो एकदम से पक चुकी है यहाँ पर कुंदरू की मसाले वाली सब्जी। तो देखिए ग्रेवी एकदम गाढ़ी ग्रेवी है, यहाँ पर खुशबू भी बहुत मस्त आ रही है। तो देखिए यहाँ पर सब्जी पक चुकी है। अब हम यहाँ पर ऐड करने वाले हैं फ्रेशनेस के लिए, फ्रेशनेस के लिए हम यहाँ ऐड करने वाले हैं हरी धनिया की पत्तियाँ। तो हरी धनिया की पत्तियाँ हम यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। अब हमें क्या करना है, इसे कैप लगा देना है पाँच मिनट के लिए। जब आपकी सब्ज़ी ठंडी हो जाए ना, तब आप यहाँ पर निकाल लीजिए। तो बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी सब्जी में। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी सब्जी दिख रही है कितनी प्यारी और स्पाइसी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा सब्जी का, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.